नमस्कार इस वीडियो संगला में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताएंगे कि एमिटर की सहाइटा से AC करेंट का किस प्रकार से मापन किया जाता है पहले मैं आपको इंट्रोडेक्शन देदू यह एक एमिटर है एक आपको करेंट का मापन बताएंगे तो आपको पहचान करना है कि आपको पहचान करना है साज कि किसीدا में कि पूमींटर मुई इनन ही है या मूविंग कॉईल है तो आप देखेंगे यहां एक सब भर रहा होत है यहां सब्सक्राइब अचरों मेटर्बना है यहां यह जो इसमबोल बना हुआ हुआ है एक बदाट DF एक और उसकाथ चालों तरफ mitigation कोशल इस पर एक अंसांकित पेमाना होता है यह पहले से केलिबरेट कर लिये जाता है अब इसके अंदुरूनी पार्ट तो कहा मैं आपको इंट्रोडक्शन देनी सबसे पहले इसमें यहाँ एक जीरो एजस्टिंग स्कुरू होता है यह जीरो एजस्टिंग स्कुरू होता है यह जीरो एजस्टिंग स्कुरू है इसकी सायता से आप इस सुई को जीरो पर एजस्ट कर सकते हैं जैसे अभी देखें यहाँ जीरो पर नहीं है यदि जीरो पर नहीं है यह तो आप इसको जीर इसके बाद हम आपको इसको ओपन करके बताएंगे इसके मुख्य भाग ज्यादा तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसकी कंस्ट्रक्शन को जादव जटिल नहीं होती है इसमें कुछ चार या पांच मुख्य भाग होते होंगे होते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं isमें यह मोटी कौय होती है चा λे कोल सका को सप्लाई के शीरिज में ही मेजर कर रहे हैं उसे हमेशा एमिटर की सीरीज में लगाताए है और यह पूरी पूरी सप्छाय कुर्जा में से होकर भजरती है इसेल tactics का जो गेज रखा जाता है फिल्ट क्यए ये क्यमी mechanism करेंट में नियां नहीं स्टीन होता है Erica comparing Kareli ऑन इस मेराक्ष में क्यान एक जब्लक्स परнут है या या कि फिल्र inaclet होता है और वो चुम्ब की फिल्ड यहां आप अंदर देख रहे होंगे यहां देखें के आप टिप पर इस स्कुरूटाइब की टिप पर यहां एक मुविंग आयरन लगा हुआ है तो यह मुविंग आयरन में भी चुमब की फुलकस कारण 자주 कःणि detta के सेव सामानुपाति होता है ग्रेंटcessors Dayapping ज्यादा उतना ज्यादाелю Khen 170 फिल्र फिल्ट उत्पन होता हैlier यह moving orange जो है attraction के कारण इस scale पर जब घूमेगा तो यह scale जो है आपका pointer जो है वो reading बताएगा इसके अलावा इसमें आप यहाँ देख रहे होंगे कि एक आपकी spring लगी हुई है इसको हम बाल कमानी बोलते हैं या hair spring बोलते हैं इस hair spring का काम होता है कि इस सुई के लिए controlling tarp उत्पन करना यदि मालों यहाँ पर यह spring ना होती तो जैसे ही आप इसमें current प्रभावित करते तो यह जटके के साथ सुई आप भी दूसरी तरफ चले जाती और यह बारवार ओसलेट करती इसलिए यहाँ पर हम यह controlling tarp उत्पन करन अबमंदक के लिए deflection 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 अबमंदक टॉर्क के लिए यहाँ पर हम इसमें gravitational विदी का प्रियोग कर रहे है gravitational मतलब यहाँ इसके पीछे भाहर लगा देते हैं हलका सा ताकि यह सुई बारवार अपनी ओसलेटिंग उसलेट ना करे और पार्थ यहां क्लेने में दिक्कत ना हुए इसके अलावा यह pointer है यह pointer आपको दिखी रहा है तो यह इसके मुखे parts है इसके ज्यादा कोई construction नहीं है इसे हम वापिस लगा देते हैं वापिस तो अभी हमने आपको समझाया कि एविटर में कून-कून से parts होते हैं उनका क्या काम होता है उनका क्या नाम होता है अब हम और आपको सहाज़ता से किसी डिवाइस के द्वारा ली जाने वाली current का measurement उसका मापन किस परकार से एगे तो यहां मैं आपको बता दूँ कि एविटर से measurement ही करते समय आप हमेशा ध्यानरखिए कि का का current का measurement करना है इसलिए जिस device की current मेजर करना है इसे हमेशा उसके series में लगा दिया सप्लाई के फेडरल में लगा दिया तो इसकी कोईल जड़ जाएगी और एमिटर आपका फेड हो जाएगा उसके बाद वो किसी काम पर नहीं रहेगा इसलिए मेजरमेट करते समय आप ध्यान रखें कि एमिटर को हमेशा स्रीरीज में लगा तो देखिए यहां प यहां पर हम प्रोजेक्टर का यूज कर रहे हैं इस प्रोजेक्टर के जो कनेक्टिंग लीड है उस कनेक्टिंग लीड के एक टर्मिनल पर हमने यह कनेक्टर जोड़ा हुआ है यह इस प्रोजेक्टर को फेज दे रहा है इसके बाद यह फेज इस प्रोजेक्टर में गया इस प्रोजेक्टर से फेस बापीस यहां रेटन आया और रेटन होकर के इस रेटन कंडधक्टर को हमने यहां पर यहां पर अमीटर अमीचर का यह तर्मिनल ही इ-स तर्मिनल से जो हमने आपको कॉयल दिखाए थी व्शुआ इुज फ्लाई मिलेगी और जितना यह करेंट ले रहा होगा जितना यह प्रोजेक्टर करेंट ले रहा होगा उसके सामानुपात में क्वाइल में फिलक्स उत्पन होगा तो यह यह जो पॉइंटा है डिफलेक्ट होगा और इस प्रोजेक्टर द्वारा ली जाने वारी करेंट को दिखाएगा उसके बाद यह आपने समझा कि एमिटर का करेक्षन किस प्रकार से करना है आए अब हम इससे आपको मेजरमेट करके बताते हैं कि प्रोजेक्टर कितनी करेंट्स दे रहा है किसे अब हम उम आप करेंगे यह जो आपका वॉल्ट मीटर है इसकी पोईंटर ही हलका से डिफलेट हुआ यह देखी यहाँ देख रहे हुआ है आप यह देख रहा होंगे कि जैसे-जैसे हमारा प्रोजेक्टर किट इसका करेंट कंजमसन बढ़ रहा है जैसे जैसे इसकी intensity ज्यादा हो रही है इसके दोवारा ली जाने वाली current की मात्रा बढ़ रही है चुकि current बढ़ रही है तो आप देखेंगे कि यह pointer धीरे धीरे आपका reading ज्यादा बताते जा रहा है मैं आप वह बता दूं कि यह जो projector है 2.7 Ampire का है तो जैसे ही कि अपनी full capacity से काम करना चालू करेगा यह जो आपका मीटर है मीटर 2.7 याने की यहां कहीं इसकी reading होना चाहिए जब यह full capacity से काम कर रहा हूँ तो कि दीरे दीरे इसकी reading बढ़ रही होगी अभी एक Ampire के आसपास आ गई है इसकी reading तो कहने का मतलब यह है कि यहां आप connection तो समझ चुके हैं दीरे दीर इसकी reading बढ़ जाएगी जैसे जैसे full capacity से काम करने लग जाएगा तो उम्मीद करता हूँ कि इस video से आप आप moving iron emitter के बारे में परियाख ज्यान अर्जित कर चुके हैं